नमस्कार मित्रों, मैं Gaurav Sir अपने इस YouTube चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। मेरे इस YouTube चैनल में आप TET, CTET, super TET, DSSSB तथा भारत की सभी Teaching Exam से रिलेटेड सभी विषय के वीडियो प्राप्त करते हैं। इसी क्रम में हमने हिंदी के कुछ वीडियो आपको प्रोवाइड कराए थे और मैंने आपको अधिगम की एक श्रृंखला स्टार्ट करी है, उसी को मैं अध्ययन करा रहा हूँ और उसमें मैंने आपको थॉर्नडाइक, पावलव और स्किनर इन तीनों सिद्धांतों से रूबरू कराया है और थॉर्नडाइक के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसको आपने बहुत अधिक प्यार दिया। इसी तरीके से हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कौन सा कॉन्सेप्ट समझना है, कौन सा थ्योरी जाननी है। मैं ऐसे ही एक एक करके आपके लिए बहुत सारे वीडियो बनाऊंगा मनोविज्ञान से रिलेटेड। इससे पहले हमने थॉर्नडाइक से इन, से थ्योरी से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको देखा था। आज हम लोग इसलिए उपस्थित हैं क्योंकि पावलव और स्किनर की थ्योरी भी बहुत इंपॉर्टेंट है अधिगम के क्षेत्र में और अधिगम में इससे भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपके CTET, UPTET और विभिन्न टीचिंग एग्जाम्स में आते हैं। तो हम लोग आज पावलव और स्किनर को लेकर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं या एग्ज़ाम्स में बनते हैं, मैं यहाँ उपस्थित हूँ और मैं आपको एक एक क्वेश्चंस और उसका आंसर बताऊंगा। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसे अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं। मेरा दावा है कि अगर आपने इन सारे क्वेश्चंस को एक बार देख लिया तो इससे ज़्यादा बाहर पूछना पूछा नहीं जाता है। तो ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए हम आज अपने इस चैनल के माध्यम से आपको पावलव और स्किनर से संबंधित क्वेश्चंस कराएंगे। तो आइए मित्रों, हम लोग शुरू करते हैं। देखिए, ये मेरे कोचिंग का नाम है New Concept Study Center. ये ऑनलाइन चलती है और इसको मैंने आपकी सुविधा के लिए बनाया है। तो आइए हम लोग पहले अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। ये है हमारा पहला क्वेश्चन। देखिए, मैं पढ़ रहा हूँ, सीखना उत्तरोत्तर सामंजस्य की सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह कथन है। यानी कि सीखना सामंजस्य की उत्तरोत्तर एक प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? कई बार इसको पूछा है, यह कथन है स्किनर का। ठीक है, ध्यान रखिएगा, यह स्किनर का कथन है कि सीखना उत्तरोत्तर सामंजस्य की एक प्रक्रिया है। किसने कहा है? स्किनर ने कहा है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। स्किनर ने किस पर प्रयोग किया? देखिए, जब मैं सिद्धांत पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ आपको बताया था कि स्किनर ने अपना प्रयोग किस पर किया? आप मेरी प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो वहाँ वो आपको सिद्धांत मिल जाएगा। तो मैं यहाँ आपको बता दूं कि स्किनर ने किस पर अपना प्रयोग किया, तो स्किनर ने किस पर किया? चूहों पर और कबूतर पर। चूहों पर और कबूतर पर उन्होंने अपना प्रयोग किया है, कई बार पूछा है, ठीक है। इसके बाद रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन, देखिए ये जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन किसने दिया? तो जब मैं अपना सिद्धांत पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ पर आपको एक्सप्लेन किया था कि रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन या लीनियर प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन, इसको कहते हैं लीनियर प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन या रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन स्किनर ने दिया। स्किनर के क्रिया प्रसूति अनुबंधन सिद्धांत से ही यह रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विकसित हुआ था, ठीक है। और कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। ये भी याद रखिएगा कि ये कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है। इसके बाद पावलव कहाँ के निवासी थे? देखिए मैंने जब आपको सिद्धांत पढ़ाया था तो मैंने बताया था पावलव कहाँ के निवासी थे? पावलव रूस के निवासी थे। इसके बाद इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पावलव ने किस प्रकार अपना, पावलव ने किस पर अपना प्रयोग किया? तो आप सभी लोग अगर मेरा वो वीडियो देखा होगा आपने तो आप उसको अच्छे से कर ले जाएंगे। पावलव ने अपना जो प्रयोग किया था किस पर किया था? कुत्ते पर किया था। तो ये इतने सारे क्वेश्चंस, ये पांच क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई साल एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। इसके बाद हम लोग इधर आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये पावलव ने अपना सिद्धांत कब दिया? देखिए कभी कभी सन पूछ लेता है कि पावलव ने अपना सिद्धांत कब दिया, तो पावलव ने अपना सिद्धांत दिया है उन्नीस सौ चार में। ध्यान रखिएगा मित्रों, कब दिया है? उन्नीस सौ चार में। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से अगर आप इसको करेंगे तो हो जाएगा। पावलव ने अवास्तविक उद्दीपक के रूप में किसका प्रयोग किया? देखिए प्राकृतिक और अप्राकृतिक और वास्तविक और अवास्तविक, चाहे जिस नाम से जानिए, तो यहाँ पर पूछा पावलव ने अवास्तविक उद्दीपक के रूप में किसका प्रयोग किया? तो वास्तविक उद्दीपक या प्राकृतिक उद्दीपक कौन? जिसके सामने आने से अनुक्रिया स्वतः ही होती है, जैसे भोजन वास्तविक उद्दीपक है, यहाँ अवास्तविक पूछा है तो वहाँ पर अवास्तविक के केस में क्या होगा? घंटी की आवाज़, घंटी की आवाज़ भोजन के साथ उसने मिलाकर कुत्ते से ये एक्सपेरिमेंट किया था। तो जो अवास्तविक उद्दीपक था या अप्राकृतिक उद्दीपक था वो क्या था? घंटी की आवाज़ था। नेक्स्ट है, कुत्ते में लार का आना कौन सी अनुक्रिया है? देखिए कुत्ते में लार का आना कौन सी अनुक्रिया है, जब हम इसकी बात करेंगे तो हम ये देखेंगे कि कुत्ता भोजन को देखकर लार स्वतः ही उसके मुंह में आती है, या हम जब कुछ भी खाना हमारे सामने आता है जो हमारा फेवरेट फूड है वो हमारे सामने आएगा तो उसको देखकर हमारे मुंह में लार बनने लगती है स्वतः ही। इसका मतलब ये स्वाभाविक अनुक्रिया है, सभी के साथ होती है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा।
इसके बाद ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा है, अनुबंधन के पिता किसे कहा जाता है? तो अनुबंधन के पिता आप ध्यान रखिएगा किसे कहा जाता है? पावलव को कहा जाता है। किसे कहा जाता है मित्रों? पावलव को कहा जाता है। इसके बाद वर्बल बिहेवियर, ये क्या पुस्तक है? वल्वर वर्बल बिहेवियर किसकी पुस्तक है? तो जो वर्बल बिहेवियर है वो किसकी पुस्तक है मित्रों? स्किनर की पुस्तक है। तो ये क्वेश्चन है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। तो मित्रों हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है ये, ये है पावलव के सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? पावलव के सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? देखिए कई सारे नाम हैं, अगर आप हिंदी में पढ़ेंगे तो कई सारे नाम आएंगे, तो इसलिए आप कंफ्यूज ना हो। परीक्षाओं में किसी भी नाम से पूछा जाए तो आप लोग जानते रहें। तो अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत, प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत और एसआर थ्योरी, इतने सारे नामों से इसको जाना जाता है। देखिए इसमें जो ये प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत है, ये पिछली बार UPTET के एग्जाम्स में पूछा था कि प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत किसका सिद्धांत है, तो ये पावलव का सिद्धांत है। ध्यान रखिएगा, इनमें से कोई भी नाम आएगा तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसके बाद देखिए ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझने पर आधारित है। इस तरह के क्वेश्चन CTET में बहुत पूछे जाते हैं, तो इसको भी ध्यान दीजिएगा। अधिगम के किस सिद्धांत का मत है कि अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता सीखने के लिए उत्तरदायी होती है? देखिए अधिगम के किस सिद्धांत का मत है कि अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता सीखने के लिए उत्तरदायी होती है, तो इसका आंसर है क्रिया प्रसूति अनुबंधन सिद्धांत। देखिए जब मैं क्रिया प्रसूति अनुबंधन सिद्धांत जब मैंने पढ़ा रहा जब मैं पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ आपको ड्राइव बताया था, चालक। तो ड्राइव क्या होता है? ड्राइव हमारी आंतरिक अवस्था है जो हमें अभिप्रेरित करती है क्या करने के लिए? अभिक्रिया करने के लिए। तो इसीलिए इस सिद्धांत किस सिद्धांत में ये आपने पढ़ा था? ये पढ़ा था आपने क्रिया प्रसूति अनुबंधन सिद्धांत में। इसके बाद ये भी क्वेश्चंस आपके CTET के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आइए इसको भी हम लोग जान लेते हैं। मैंने अपनी चाबी मैंने अपनी चाबी मेरे टेलीफोन के पास टांगता था, यानी कोई कोई व्यक्ति था वह अपनी चाबी अपने टेलीफोन के पास टांगता था। अब मैंने चाबी रखने की जगह बदल ली है, फिर भी मैं चाबी लेने के लिए टेलीफोन के पास चला जाता हूँ। ये एक बार पूछा हुआ है, तो ये किसका उदाहरण है? तो देखिए यहाँ पर जब हम लोग, ये है अनुबंधन का उदाहरण। कैसे है? जब हम लोग क्रिया प्रसूति अनुबंधन सिद्धांत पढ़ रहे थे तो सॉरी, जब हम लोग पावलव का सिद्धांत पढ़ रहे थे, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत, तो शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत में घंटी बजाने के साथ साथ भोजन देने की प्रक्रिया थी। इसके बाद बार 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 ऐसा ही करने पर फिर एक बार क्या किया आ, क्या किया गया कि घंटी की आवाज़ हुई, सिर्फ भोजन नहीं आया, तब भी कुत्ते के मुंह में लार का बनना आरंभ हो गया। इसका मतलब कि कुत्ते का जो संबंध है वो अब भोजन से ना होकर घंटी से हो गया था, क्योंकि बार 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 आ रहा था, तो इसलिए उसने वो अनुक्रिया करना सीख लिया था। इसीलिए इसमें मैंने पहले मैं कहाँ टांगता था चाबी, पहले मैं टांगता था टेलीफोन के पास, अब मैंने वहाँ पर टांगना बंद कर दिया है, पर मेरे दिमाग में वो चीज़ बनी हुई है, मैं उस आ, मैं उस चीज़ मैं मेरी आदत है वहाँ पर जाना, तो अब मैंने स्थान बदल दिया है, लेकिन फिर भी मैं संयोगवश वहीं चला जाता हूँ बार बार। तो ये किसका उदाहरण है, अनुबंधन का उदाहरण है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन CTET में इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। इसके बाद स्किनर के सिद्धांत को किन किन नामों से जाना जाता है। देखिए स्किनर के भी सिद्धांत को कई सारे नामों से जाना जाता है। तो स्किनर के सिद्धांत को क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, साधनात्मक अनुबंधन सिद्धांत, आर आर एस थ्योरी, इन सारे नामों से इसको जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, पावलोव के अनुबंधन सिद्धांत में सर्वाधिक बल किस पर दिया गया है? तो पावलोव के अनुबंधन सिद्धांत पर सर्वाधिक जो बल दिया गया है वो समीपता पर दिया गया है। ध्यान रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि किस पर दिया गया है, समीपता पर दिया गया है। इसके बाद नेक्स्ट जो सिद्धांत, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्किनर ने अपने सिद्धांत में कितने प्रकार के व्यवहार बताए हैं? तो जब मैंने आपको वहाँ पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि स्किनर ने अपने सिद्धांत में दो प्रकार के व्यवहार बताए हैं, प्रतिक्रियात्मक व्यवहार और क्रिया प्रसूत व्यवहार। प्रतिक्रियात्मक व्यवहार वह था जो उद्दीपक के प्रत्यक्ष कंट्रोल में होता था, और क्रिया प्रसूत व्यवहार वह था जब प्राणी वो उसको अपने मन से संचालित करता था। तो ये दो प्रकार के व्यवहार बताएं। अगर आपने मेरा ये वीडियो देखा है तो पावलोव और स्किनर से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम्स में वो सब आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो इसलिए मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, उसको शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसे लगे और आप कौन से सिद्धांत और पढ़ना चाहते हैं। तो मैं ऐसे ही लेकर, ऐसे ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर मैं आपके समक्ष आता रहूँगा। धन्यवाद।